हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ मेरे बायोमेट्रिक का एक्सपीरियंस, ठीक है। तो दोस्तों, जैसे कि पिछले वीडियो आपने देखा होगा कि मैंने आपको एस यानी कि स्पाउजल ओपन वर्क परमिट की चेकलिस्ट यानी कि डॉक्यूमेंट की लिस्ट दी थी, ठीक है। दोस्तों, मैं sowp में अप्लाई कर रहा हूँ क्योंकि मेरी वाइफ वहाँ पे है कनाडा पे, और मैं और मेरी डॉटर यहाँ से अब कनाडा जाने के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने मेरी फ़ाइल sowp में लगाई है और मेरी डॉटर की फ़ाइल हमने विजिटर वीज़ा पे लगाई है, ठीक है दोस्तों। जो मैंने ये सब पिछली वीडियो में आपको बताया था और डॉक्यूमेंट कौन से चाहिए आपको, वो आपको पूरी लिस्ट मैंने आपको डॉक्यूमेंट की दी थी। आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ मेरा बायोमेट्रिक का एक्सपीरियंस कैसा रहा, कहाँ गया था, से बायोमेट्रिक होता है, क्या समझाते थे, कैसे डब्बे में उतारते थे, ठीक है दोस्तों। तो सब बताऊंगा इस वीडियो में डिटेल्स में। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैं जहाँ पे बायोमेट्रिक देने गया था वो था VFS global Ahmedabad branch. वो पालडी में है और मैं रहता हूँ गांधीनगर, जो यहाँ से 19-20 किलोमीटर आसपास का है, तो सबसे नज़दीक मुझे वही पड़ता था, तो वही मैंने लिया था, ठीक है दोस्तों। जहाँ से मैं फ़ोटो ले सका हूँ वहाँ से फ़ोटो लिया है, क्योंकि वीडियो लेने का टाइम भी नहीं था और अलाउड भी नहीं था, तो मैंने वीडियो नहीं लिया है, फ़ोटो लिया है। तो अब फ़ोटो से समझाने का ट्राई करता हूँ। तो देख, ये है vfs global का बाहर का एंट्रेंस, ठीक है। तो यहाँ से हम जब हम जाते थे, मेरा टाइम था एक बजे का, फोर्टीन नवंबर वन ओ क्लॉक का टाइम था, ठीक है। तो एक ट्वेल्व फोर्टी फाइव को वहाँ पे पहुँचना था आपको, और ट्वेल्व फोर्टी फाइव को वहाँ पे एक सिक्योरिटी गार्ड होता है, वहाँ से वो हमारा नाम देख के टिक करता है वहाँ उसके अंदर कि ये बंदा आ चुका है, ठीक है। फिर हमको बोलता है कि आप एक बजे की लाइन में लग जाओ, तो फिर हम एक बजे की लाइन में लग गए। उसके बाद हम सीढ़ी इस तरह से सीढ़ियाँ चढ़ के फिर ऊपर जाते हैं, ठीक है। ऊपर जाने के बाद करीबन दस लोगों को अंदर लेते थे। टर्न आया, हम दस लोग अंदर गए, मेरे आगे एक लड़की थी, दूसरा मेरा ही नंबर था, ठीक है। तो वहाँ पे हमको खड़ा किया और सामने दो रिसेप्शनिस्ट बैठी थी, उन्होंने समझाना चालू किया कि बायोमेट्रिक क्या है, कैसा है, क्या लेना चाहिए, कितनों दिन में होगा, वो सब ब्ला ब्ला काफ़ी कुछ समझाया, ठीक है, बहुत अच्छी तरह समझाया। और उनके एक भी पॉइंट मेरे दिमाग में तो आया नहीं, ठीक है, जो मुझे वर्थ इट लगा नहीं। मैं आपको समझाता हूँ उन्होंने मुझे कौन से कौन से पॉइंट समझाए हैं, ठीक है। उनका फर्स्ट पॉइंट था कि अगर आप premium service लेते हो तो आपको premium लॉन्ज मिलेगा, यानी कि आपको बैठने के लिए सोफ़ा मिलेगा, देखने के लिए टीवी मिलेगा और खाने के लिए कुछ रिफ्रेशमेंट मिलेंगे, ठीक है। ये पॉइंट तो मुझे दिमाग में जर्रा भी नहीं गया। क्यों नहीं गया? क्योंकि 10 मिनट का काम है, उसमें क्या मैं बैठूंगा, क्या मैं देखूंगा और क्या मैं खाऊंगा, ठीक है। मैं खाने के बैठने और देखने तो गया नहीं था, मैं सिर्फ बायोमेट्रिक देने के लिए गया था, ठीक है। तो premium लॉन्ज लेने का मुझे तो कोई फर्स्ट पॉइंट तो वर्थ इट लगा नहीं, ठीक है। दूसरा पॉइंट उनका ये था कि आपको डेडिकेटेड स्टाफ अटेंशन मिलेगा, यानी कि आपके पास चार पांच लोग मंडराते होंगे, आपको ये ले लो, ये ले लो, ये ले लो, ऐसा करते होंगे शायद।
मगर ऐसा भी नहीं था, नॉर्मल जो नॉर्मल सर्विस लेते हैं उनको भी डेडिकेटेड स्टाफ नहीं मिलता, मगर वो जो पूछेंगे तो आंसर कोई नहीं देगा, ऐसा ही बनने वाला नहीं है, ठीक है। अगर मैं किसी को पूछता हूँ भाई ये क्या है, इसमें क्या करना है, तो ऐसा तो है नहीं कि आप नॉर्मल वाले हो मैं आपको नहीं बताऊंगा, हम सिर्फ premium सर्विस वाले को बताते हैं। मैंने पूछा था, सबने सबने मुझे अच्छे से आंसर भी दिया था, ठीक है। तो ये भी डेडिकेटेड स्टाफ वाला अटेंशन वाला जो पॉइंट था वो भी उनका वर्थ इट मुझे नहीं लगा, ठीक है। तीसरा पॉइंट उनका ये था कि फाइव डेज़ में आपका पासपोर्ट स्टैम्प होके आ जाएगा, यानी कि अगर आप premium लॉन्च लेते हो तो आपकी फ़ीस यहाँ से पे हो जाएगी। टू वे कुरियर की जो फ़ीस होती है ना, आपकी पीपीआर आने के बाद आपको एक फ़ीस पे करनी होती है, कुरियर चार्ज लगता है, ठीक है। ये पासपोर्ट यहाँ से आपको एम्बेसी में भेजना है, एम्बेसी में स्टैम्प होके वापस आएगा, उसकी फ़ीस होती है कुछ अठारह सौ आसपास होती है। मैंने मेरी वाइफ की पे करी थी, मुझे पता है अठारह सौ पचास जैसी कुछ होती है, ठीक है। तो वो फ़ी भी आपकी इंक्लूड हो गई। उसके बाद उनका कहना ये था कि आपका स्टैम्प हुआ वीज़ा पाँच दिन में जाके वापस भी आपके घर में आ जाएगा। तो ये पॉइंट चलो ठीक है, काफ़ी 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 लोगों को ऐसा होता है कि आप पासपोर्ट भेजते हो तुरंत वापस नहीं आता है, मगर मैंने मेरी वाइफ के अंदर अप्लाई किया था, मैंने भेजा था, मुझे पता है पाँच से छः दिन में या उससे कम टाइम में पासपोर्ट स्टैम्प होके वापस भी आ गया था। तो नॉर्मल में ही हमने किया था, नॉर्मल में हमको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई थी। तो मेरे लिए ये पॉइंट कुछ वर्थ इट नहीं था। उनका फोर्थ पॉइंट था कि आपका बायोमेट्रिक जीसीकी में इमीडिएट अपडेट हो जाएगा। उनका कहने का मतलब ये था अगर आप normal सर्विस लेते हो तो आपका बायोमेट्रिक जीसीकी में अपडेट होने में तीन से चार दिन या पाँच दिन या वीक या दस दिन भी लग सकते हैं, मगर आप premium सर्विस लेते हो तो आपका बायोमेट्रिक विथ इन आवर, यानी कि आप बायोमेट्रिक दोगे, उन्हें उन्होंने बोला कि आपका बायोमेट्रिक डन, आप नीचे उतरोगे जाओगे तब तक तो आपका बायोमेट्रिक अपडेट भी हो गया होगा जीसीकी में, ठीक है। तो ये पॉइंट ठीक था, मगर मेरे केस में जब मैं मेरा नॉर्मल बायोमेट्रिक दे के नीचे उतरा, एक घंटे के अंदर अंदर मेरा बायोमेट्रिक जीसीकी में अपडेट हो गया था, जिसका प्रूफ मैं आपको दे रहा हूँ। ये पॉइंट उन लोगों के लिए है जिनके पास टाइम नहीं है, ठीक है। जनवरी इंटेक नज़दीक आ चुका है और आपके पास एक या दो महीना बाकी है, तो आपके लिए ये बराबर है कि आप premium सर्विस ले लो, फटाफट से पासपोर्ट स्टैम्प होके आ जाएगा, कोई देर नहीं लगेगी। अगर इन केस आपके पासपोर्ट स्टैम्प होने में देर लगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो उन लोगों के लिए लास्ट टू वाले पॉइंट ठीक है, बराबर है। अगर जीसी की अपडेट में, जीसी की में बायोमेट्रिक अपडेट नहीं हुआ, देर लगेगी तो देर से प्रोसेस स्टार्ट होगी। आपको एक बात बताता चलूँ दोस्तों, आपको पता है जीसी की में जब तक बायोमेट्रिक अपडेट नहीं होगा तब तक आपकी वीज़ा प्रोसेस चालू नहीं होगी।
ये आपको शायद पता नहीं होगा, जब तक आपकी बायोमेट्रिक आपके जीसी की में अपडेट नहीं होगा तब तक आपकी वीज़ा प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगी। अगर आप आपका बायोमेट्रिक लेट से अपडेट होगा तो उतनी लेट से आपकी वीज़ा प्रोसेस स्टार्ट होगी। भले आपने फाइल सबमिट बहुत दिनों पहले कर ली, मगर जब तक बायोमेट्रिक अपडेट नहीं होगा तब तक आपका प्रोसेस भी स्टार्ट नहीं होगा। तो मेरा कहने का मतलब वही है, मैं आपको भी वही कहना चाहता हूँ कि अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपको फटाफट से काम चाहिए तो premium सर्विस ले लेनी चाहिए। मेरे पास टाइम बहुत सारा है क्योंकि मेरी एस ओ डब्ल्यू पी है, यानी कि मैं डिपेंडेंट वीज़ा में जा रहा हूँ, मुझे कोई जल्दी नहीं है जाने की, ठीक है। तो मैं इसलिए मैं normal service ली है, ठीक है दोस्तों। ऐसा मैं premium सर्विस के ख़िलाफ़ भी नहीं हूँ, उनके पॉइंट जो दो तीन पॉइंट है मुझे वर्थ इट लगे हैं, पर मेरे केस में नहीं थे। जिन लोगों को देर हो रही है, टाइम नहीं है, उन लोगों के लिए वर्थ इट है, ठीक है दोस्तों। दूसरा उस उनका पॉइंट था कि आप पासपोर्ट को ट्रैक कर सकोगे, जहाँ पे भी है आपने पासपोर्ट सेंड किया यहाँ से पीपीआर आने के बाद स्टैम्प के लिए, तो आपका पासपोर्ट कहाँ है, अभी कहाँ पहुँचा, अब कहाँ जाने वाला है, स्टैम्प हुआ, स्टेप होने के बाद फिर अब कब आपको मिलेगा, वो सब आपको अपडेट रहेगा और आपको आप उसको ट्रैक भी कर सकते हो अगर आप premium सर्विस लेते हो तो, ठीक है। ठीक है, ले सकते हैं premium सर्विस, ना नहीं बोल रहा हूँ मैं, मैं सब लोगों का अलग अलग डिसीज़न होता है। मेरा डिसीज़न, मैं नॉर्मल साइड जाना चाहता था, मैं नॉर्मल साइड गया हूँ, ठीक है। मगर जो ट्रैक करने की बात है, मैं आपको बताऊँ कि मेरी वाइफ का पासपोर्ट जब पीपीआर के लिए आने के बाद जब स्टैम्प के लिए गया था तब हमको मैसेज मिलते थे, टेक्स्ट मैसेज आते थे कि आपका पासपोर्ट यहाँ पे है, फिर अब यहाँ से यहाँ जा रहा है, अब यहाँ से हुआ, अब स्टैम्प हो चुका है, अब वापस आ रहा है। वो सब हमको टेक्स्ट मैसेज normal service में भी मिलते थे, ठीक है। आपके पास टाइम है, normal service ही लो, क्योंकि ज़्यादा पैसे देने का कोई मतलब ही नहीं है। और लास्ट पॉइंट उनका ये था, जो सबसे बड़ा झूठ उनका मैं आपको बताता चलूँ, vfs global Ahmedabad का, आ, उन्होंने हमको जो दस लोग खड़े थे उनको बोला फ्री में तो कुछ है ही नहीं, उनका उनके वर्ड है ये, फ्री में तो कुछ है ही नहीं, आपको premium का भी पे करना है और नॉर्मल का भी पे करना है, ठीक है। premium और नॉर्मल में पाँच सौ छः सौ का फ़र्क है जो आपको हेल्प करेगा। अगर आप premium लेते हो तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी, वो पाँच सौ छः सौ आप भूल के अगर premium ले, ले लेते हो तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। मगर नॉर्मल की कोई फ़ीस नहीं होती है। उनका सबसे बड़ा झूठ था कि नॉर्मल की भी फ़ी पे करनी है आपको। नॉर्मल की फ़ी हम ऑलरेडी पे कर चुके हैं, ठीक है, तो उनकी कोई फ़ी थी नहीं, ठीक है दोस्तों। तो premium की फ़ी थी three thousand three hundred sixty nine something कुछ फ़ी थी, राइट, और नॉर्मल की कोई फ़ी नहीं थी। तो इनका ही सबसे बड़ा झूठ था, ठीक है। और नॉर्मल और premium में बहुत अंतर है, बहुत प्राइस में बहुत डिफरेंस है, ठीक है। तो अगर आपके पास टाइम है तो premium मत लो, normal service ही लो, ठीक है दोस्तों। तो ये थी कुछ बातें जो उन्होंने मुझे समझाई थी, जो मेरे तो पल्ले पड़ी नहीं, ठीक है दोस्तों। मैं उनके डब्बे में उतरा नहीं, मैंने नॉर्मल लिया। काफ़ी लोगों ने premium सर्विस ली, ठीक है, उनकी चॉइस थी, ले लो। उसके बाद उन्होंने बोला कि आपको अब बताता हूँ आगे क्या हुआ।
उनके बाद, उसके बाद उन्होंने मुझे हमको बोला कि हम नाम बोलेंगे, आपको बोलना है premium या नॉर्मल। हमारे आगे एक लड़की थी, उसने premium ली, मैंने नॉर्मल लिया, ऐसे ऐसे सबके नाम बोले, सबने लोगों ने लिया, premium नॉर्मल जो चूज़ करना है चूज़ कर लिया। उसके बाद हम उस, उन्होंने हमने, उन्होंने हमको बोला कि आओ और फॉर्म लेके चले जाओ। तो उन्होंने मुझे हमको bio bio biometric instruction letter दे वापस दे दिया जो पहले ले लिया था, और दे के हमको अंदर जाने को बोला कि रिसिप्ट दी थी, ठीक है, और रिसिप्ट दे के हमको अंदर जाने को बोला, ठीक है। उसके बाद रिसिप्ट में नंबर लिखा हुआ था कि आपका ये नंबर था, ठीक है। premium वालों को डायरेक्ट premium लॉन्च में जाना था, जहाँ पे उनको सोफ़ा मिलेगा, टीवी मिलेगा, रिफ्रेशमेंट मिलेंगे, ठीक है। और हमको हमारा हमको जाना था वहाँ चेयर पे बैठने के लिए, सामने एक टीवी होगा, वहाँ पे एक स्क्रीन होगी, वहाँ पे हमको देखना था, हमारा नंबर जब आए तब हमको, जब नंबर आए तब हमको उस रूम में जाना था। तो वेट करते थे, बाजू में लड़का बैठा था, उसके साथ थोड़ी दो हार्डली दो तीन मिनट में मेरा नंबर आ गया था, ठीक है। और मैं अंदर गया और वहाँ एक एक मैडम बैठे हुए थे, उन्होंने मुझे बोल पूछा कि क्या नाम है वगैरह, पासपोर्ट देखा और बायो biometric इंस्ट्रक्शन लेटर ले लिया उन्होंने। और फिर बाद में तो कुछ नहीं, उन्होंने मुझे उन्होंने बोला आप खड़े रहो, मैं खड़ा रहा, ठीक है। फिर उन्होंने बोला आपके हाथ ऊपर करो इस तरह से, तो मैंने आप इस तरह से, यानी कि इस तरह से हाथ ऊपर करे, ठीक है। उन्होंने बोला हाथ को ऐसे घुमाओ, इस तरह से हाथ ऊपर करके, मैंने ऐसे घुमाए, मोबिलिटी चेक करी, बोले ठीक है ओके। सामने कैमरा था, उसमें उन्होंने देख लिया और वीडियो ले लिया होगा शायद, पता नहीं क्या किया होगा, ठीक है। उसके बाद उन्होंने बोला फोर फिंगर रखनी है आपको राइट हैंड की फर्स्ट, तो मैंने फोर फिंगर राइट हैंड की फर्स्ट में रखी, उसके बाद लेफ्ट की, और उसके बाद दो थंब रखने थे, मैंने वो रखा, ठीक है। उसके बाद उन्होंने बोला चेयर पे बैठो और सामने एक छोटा सा कैमरा था उसके अंदर देखना था, तो मैंने उसके अंदर देखा, यानी रेटिना स्कैन वगैरह कुछ किया होगा, ठीक है। वो ख़त्म हुआ, हार्डली मुझे लगता है फोर्टी फाइव सेकेंड में ये सब ख़त्म हो गया था, ठीक है। उसके बाद उन्होंने बोला कि ये आपका बायोमेट्रिक अब ख़त्म हो गया, बायोमेट्रिक डन। आपने एक बार, उन्होंने एक बार नाम कंफर्म किया मेरा, बर्थ डेट कंफर्म की, ओके आप जा सकते हो। फिर मैंने उनको पूछा, मुझे पता था कि बायोमेट्रिक की कोई फ़ीस तो है नहीं, तो मैंने उनको पूछा कि फ़ीस कुछ पे करनी है इसकी, तो उन्होंने बोला कि आपका premium सर्विस है नहीं तो आपको कोई फ़ीस पे करनी है नहीं, तो आप डायरेक्ट जा सकते हो। तो मैं वो सब बायोमेट्रिक इंस्ट्रक्शन लेटर लेके और वो उन्होंने एक रिसिप्ट दी जो आपका बायोमेट्रिक डन हो गया इसकी, लेके मैं बाहर चला गया। बाहर चला गया, मेरे जाने के बाद premium वाले आए हैं बाहर, यानी कि premium से भी जल्दी नॉर्मल की बायोमेट्रिक डन होती है, ठीक है दोस्तों। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि नॉर्मल लो या premium लो, दोनों में मुझे कोई डिफरेंस दिखता नहीं है। हाँ, डिफरेंस लगेगा तब जब आपको बहुत ही अर्जेंसी होगी, फटाफट से आपको पीपीआई चाहिए, तब शायद premium सर्विस आपको कुछ हेल्प कर दे, ठीक है। बाकी मेरे केस में कभी premium ने हेल्प करी नहीं है। मेरी वाइफ में भी हमने नॉर्मल लिया था, उसमें भी हम काम फटाफट से हो गया था। अब मैंने मेरे में भी नॉर्मल ही लिया था, उसमें भी मेरा biometric with in hour update भी हो गया जीसीकी में। तो, तो I don't think कि आपको premium सर्विस लेनी चाहिए, ठीक है। नॉर्मल की तरफ जाओ, it's good.
ओके दोस्तों, तो ये था मेरा एक शानदार बायोमेट्रिक का एक्सपीरियंस। अब मैं बताने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में मेडिकल का एक्सपीरियंस मेरा, जो केडी हॉस्पिटल में था। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.